नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कलौंजी की फसल के बारे में। कलौंजी की फसल में ऊपर की जो डोडियाँ सूख रही है, इसके ऊपर आज इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करने वाले हैं। कलौंजी की फसल में जो ऊपर की डोडियाँ सूखने की समस्या आ रही है, इसके पीछे क्या कारण है और इस समस्या को हम किस प्रकार से दूर कर सकते हैं, इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी के साथ में बात करेंगे और आपको एक ऐसा फॉर्मूला बताएंगे जिसके द्वारा आप इस समस्या को दूर कर सकते हैं। मुझे बहुत सारे किसान भाइयों के कमेंट भी आए और बहुत सारे लोगों ने फ़ोन भी लगाए कि हमारी फसल में यह समस्या आ रही है, तो इसके लिए कोई उपाय बताइए। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी और आप इस समस्या से बहुत आसानी से छुटकारा पा, पा सकेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए आप लोग इस वीडियो को शुरुआत से लेकर लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले मेरा हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा कि चैनल को नीचे जो आपको लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आई घंटे के निशान को दबा दीजिए ताकि आगे भी इसी प्रकार की जानकारियाँ आप लोगों को मिलती रहें। किसान भाइयों, बात करते हैं इस समस्या के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह समस्या क्यों आ रही है। देखिए किसान भाइयों, इस समय पर क्या हो रहा है कि कलौंजी की जो ऊपर वाली डोडियाँ है वो सूखने की समस्या आ रही है, लेकिन पूरा पौधा बिल्कुल स्वस्थ तरीके से खड़ा है, हरा भरा खड़ा है, लेकिन ऊपर वाली कुछ डोडियाँ ऐसी है जो अपने आप ही सूख रही है। तो इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है फंगस का अटैक। देखिए किसान भाइयों, फंगस कई प्रकार की होती है जो अलग अलग तरीके से हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाती रहती है। और फंगस कोई अलग से बीमारी नहीं होती है, फंगस में भी कई प्रकार के कीटाणु और बैक्टीरिया रहते हैं जो हमारी फसलों पर डंक लगाते हैं और इनकी वजह से जो है डोरियाँ सूखने की समस्या आती है। अब इस समस्या को दूर करने के लिए हमें एक बहुत ही बढ़िया टेक्निकल का उपयोग करना पड़ेगा और जिस टेक्निकल के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है टेबुकोनाजोल सल्फर। किसान भाइयों, टेबुकोनाजोल 10 परसेंट और सल्फर पैंसठ परसेंट डब्ल्यू जी वाला जो टेक्निकल आता है आपको उसका प्रयोग करना पड़ेगा। आप किसी भी कंपनी का यह टेक्निकल ले सकते हैं, बहुत सारी कंपनियां इस टेक्निकल की दवाइयाँ बनाती है। किसान भाइयों, टेबुकोनाजोल सल्फर जो है एक कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है। मतलब कि जब हम इसका स्प्रे करते हैं तो स्प्रे जब हम करेंगे उस समय पर जो फंगस इसके संपर्क में आएगी वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगी और जो फंगस अगर इसके संपर्क में नहीं भी आएगी तो यह धीरे धीरे पौधे को जहरीला करेगा और पौधे को जहरीला करेगा तो जो फंगस फिर बाद में अटैक करेगी वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो अब हमें टेबुकोनाजोल सल्फर वाला टेक्निकल मार्केट से ख़रीद कर लाना है और हमें स्प्रे करना है।
किसान भाइयों, जब भी आप इसका स्प्रे करते हैं आपके खेत में थोड़ी बहुत नमी होना चाहिए ताकि इसका रिजल्ट अच्छी तरीके से मिल सके। और अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, आपको यह जो पाउडर फॉर्म में आता है यह टेक्निकल लाना है और इसका जो आप मात्रा रखोगे वो 40 से 50 ग्राम प्रति पंप आपको इसकी मात्रा रखना पड़ेगा। और अगर एक एकड़ के बारे में बात करें तो 400 से 500 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से आपको इसकी मात्रा रखकर स्प्रे करना पड़ेगा। किसान भाइयों, यह एक कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है और इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। अगर रिजल्ट की बात करें तो 20 से 25 दिन तक इसका रिजल्ट रहता है, असर रहता है। मतलब जब हम स्प्रे करेंगे तो उसके आने वाले 20 से 25 दिन तक यह किसी भी प्रकार की फंगस को हमारी फसल में आने से रोक देगा। किसान भाइयों, इसका स्प्रे आप तुरंत कर दीजिए, आपकी जो फसल में समस्या आ रही है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। जो डोडियाँ सूख गई है उनका कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन जो आने वाले दिनों में अगर सूखने के चांस आ सकते हैं उन उस समस्या को यह रोक देगा और सारी फंगस को यह खत्म कर देगा। तो किसान भाइयों, आपको यह टेक्निकल ज़रूर स्प्रे करना चाहिए। और अगर आप इस टेबुकोनाजोल सल्फर को किसी भी टॉनिक या फिर किसी भी कीटनाशक के साथ मिलाकर स्प्रे करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब आप समझ ही गए होंगे पूरी जानकारी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और भी अगर आपकी कोई समस्या है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।